यहां पर वाह तत्वत्रकट होता है जब आप अपनी मनचाही चीज के बारे में सोचते हैं और उस फ्रिक्वेंसी को भेजते हैं तो कुछ होता है आप उस चीज की उर्जा को उस फिक्वेंसी पर कमपन करने का कारण देते हैं और इस तरह आप उसे खुद तक ले आते हैं जब आप अपनी मनचाही चीज के ध्यान केंदरित करते हैं तो आप उस चीज के परमाडूओं के कमपन को बदल रहें और उसे अपनी और गुला रहें आप ब्रहमांड के सबसे शक्तिशाली ट्रांसमिशन टावर इसलिए हैं क्योंकि आपको अपने विचारों द्वारा अपनी पूर्जा पर ध्यान केंदरित करने के शक्ति मिली हैं जिस वज़न से आप अपनी मनचाही चीज की फिक्वेंसी पर पहुच कर उसके कमपनों को बदल देते हैं जिससे वह चुम्बक की तरह आप योर खिची चली आती हैं जब आप अपनी मनचाही अच्छी चीजों के बारे में सोचते और महसूस करते हैं तो आप ततकाल उनकी फिक्वेंसी पर पहुच जाते हैं इस कारण उन चीजों की उर्जा आपकी ओर कमपन करने लगती हैं और वे चीजें आपके जीवन में प्रकट हो जाती हैं आकरश्र का नियम कहता है कि समान चीजें समान चीजों को आकरशित करती हैं आप उर्जा के चुम्बक इसलिए आप अपनी मरचाही चीज में विद्यू के उर्जा भर देते हैं इंसान अपनी खुद की चुम्बक की उर्जा का प्रवंधन करता है कोई बाहरी ब्यक्ती उसके लिए सोच नहीं सकता या मैसूस नहीं कर सकता हमारे विजार और भावनाएं ही हमारी फ्रिक्रेंसी नहीं करती है